सावन महीने में बचे हुए दिनों में किसी भी दिन आप सभी इन स्थानों पर अगर अपनी मनोकामना कहकर लाल धागा बांध देते हैं तो निश्चित ही परिवार के दोष खत्म होते हैं और बरकत आना आरंभ हो जाती है। आप जानते होंगे एकादशी आ रही है, दशमी है, द्वादशी है, त्रयोदशी है, प्रदोष व्रत जिसे कहा जाता है, अमावस्या आ रही है, सावन का सोमवार है, यह चमत्कारी दिन है, पूर्णमासी है। इन दिनों में अगर कोई व्यक्ति सरलतम तरीके से इन कार्यों को करता है तो उसके भाग्य की रेखाएं अद्भुत स्वरूप में प्रबल हो रही हैं। जीवन में आप हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, पितरों की कृपा चाहते हैं, कुल देवी मैया का आशीर्वाद चाहते हैं, तो आप सभी को आवश्यक रूप से इन सरल सरल से कार्यों को करना चाहिए। आप सभी जानते होंगे प्राचीनतम समय से ही कलावा बांधने का प्रबंध और शास्त्रों में विधान कहा गया है। अलग अलग मनौती के धागे अलग अलग स्थानों में बांधे जाते हैं। इनका अद्भुत प्रभाव है। वर्षों से संतान होती है, कई वर्ष हो गए नौकरी नहीं नहीं लग रही है, ज्वाइनिंग लेटर नहीं आ रहा है, तो इनसे काम होता है और अद्भुत सुख इसके कहा गए हैं। साल भर में सावन पूजा का अद्भुत महत्व है। शास्त्रों में कहा जाता है साल भर में जितनी पूजा का फल नहीं मिलता ना, उतना सावन में मिल जाता है, क्योंकि इन दिनों महादेव की शक्तियां प्रगाढ़ स्वरूप में अद्भुत तरीके से पृथ्वी और पूरे ब्रह्मांड का संचालन कर रही होती है। इन दिनों किए गए सोमवार के व्रत भाग्य बदल देते हैं। इन इस महीने किए गए महादेव का रुद्राभिषेक भाग्य बदल देता है, नवग्रहों की दशा सुधारता है और अद्भुत स्वरूप में फल मिलता है। तो कहाँ कहाँ पर आपको अपनी मनोकामना का गठबंधन करना है, धागा बांधना है, ध्यान से सुनिए। सबसे पहले लाल रंग का जो धागा होता है वह मंगल ग्रह से जुड़ा हुआ होता है और मंगल दोष अगर कुंडली में है तो वैवाहिक अड़चन बहुत आती है। मंगल दोष है तो बुद्धि भ्रमित होती है, मंगल दोष है तो कहीं ना कहीं पिता पुत्र में कम बनती है, मंगल दोष है तो रक्त संबंधी परेशानी, क्रोध, विचलित मन रहता है। इसलिए लाल रंग के धागे को हाथ में भी बांधा जाता है और इन स्थानों पर में भी बांधने की महत्वता है। सबसे पहले कहाँ पर आपको गठबंधन करना है लाल धागे का, ध्यान से सुनिए। इसके बाद जो है अन्य स्थानों पर भी बताऊंगी। सबसे पहले रोज बचे हुए जो दिन हैं, विशेष दिनों में करते हैं तो इसका लाख प्रभाव होता है। आपको माता पार्वती और महादेव का गठबंधन करना है। प्रश्न आते हैं, दीदी हम तो रोज करते हैं, रोज करते हैं, अति उत्तम है, परंतु इसका सही विधान जानिए। सबसे पहले आपको गठबंधन हमेशा जो रेशमी होता है वह नहीं लेना है, यह सही नहीं है। कच्चा सूत जिसे कलावा कहा जाता है, जो प्राचीनतम समय में बड़ी आसानी से हाथ से टूट जाता है, वह है। आजकल आधुनिकता में मिलावट है, इसलिए मनोकामना पूर्ण होने में भी समय लगता है। अगर आपको सूती धागा मिले तो ही यह उपाय फलित होगा। रेशमी मिलावट लाइलॉन के धागे से यह उपाय संभव नहीं है। तो कच्चा सूत जो आसानी से टूट जाता है लाल रंग का, वह लेके आना है। नियमित रूप से शिव मंदिर जाएं या घर पर करें, इच्छा आपकी है।
पति पत्नी में कम बनती है तो माता पार्वती और महादेव का गठबंधन नियमबद्ध तरीके से करना शुरू कर दीजिए। आप सभी को माता पार्वती और महादेव को धागे में लपेटना है, जिसे गठबंधन कहा जाता है। यह कई जो है, अगर आपको समय है तो सात बार गठबंधन करें माता पार्वती और महादेव का, नहीं तो मात्र एक बार या तीन बार भी करते हैं तो भी पति पत्नी में प्रगाढ़ प्रेम होता है और साथ ही आपका मनपसंद विवाह होता है। जिन कुंवारी लड़कियों को अच्छा घर वर चाहिए उन्हें तो यह कार्य करना ही चाहिए। पुत्र प्राप्ति का वरदान चाहिए तो माँ पार्वती और महादेव का सावन महीने की विशेष तिथियों में आपको गठबंधन निश्चित रूप से करना चाहिए। इसके बाद लाल कलावा कहाँ बांधा जाता है? शास्त्रों में कहा गया है और गुरुजी भी कहते हैं, जो यह वृक्ष है यह देवतुल्य है और भाग्य बदलने के लिए है। जीवन में हार रहे हैं, दुख पा रहे हैं, कष्ट संकट पीड़ा में हैं, तो सबसे पहले बारी आती है तुलसी की। गुरुवार हो या शनिवार हो या मंगलवार हो या एकादशी तिथि आ रही हो, कभी भी किसी भी दिन, बस रविवार और एकादशी को तुलसी में जल नहीं चढ़ाया जाता है, बस इस बात का ध्यान रखना है। कलावा इत्यादि आप बांध सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं है। इस कार्य के लिए गुरुवार का दिन या मासिक शिवरात्रि का दिन सबसे अच्छा रहेगा। एकादशी के दिन जल नहीं चढ़ाया जाता, परंतु तुलसी में कलावा बांध सकते हैं। जब भी यह कार्य करें इसका विधान ध्यान से सुनिए। सबसे पहले जल चढ़ाएं तुलसी माँ में, उसके बाद जो है विधि विधान से थोड़ा कच्चा दूध भी चढ़ा सकते हैं। तत्पश्चात आप ओम नमो भगवते वासुदेवाय कहते हुए सावन महीने में अगर तुलसी की जड़ में लाल कलावा बांध देते हैं तो मनोकामना निश्चित रूप से पूर्ण होती है। इसके बाद बारी आती है पीपल देवता की। पितृ बाधा की समस्या से परेशान है, पितृ स्वप्न में दिखाई दे रहे हैं, पितृ अधोगति में रहे हैं, भूखे हैं, कहीं ना कहीं पितृदोष घर पर लगा है, संतान पुत्र प्राप्ति का वरदान नहीं मिल पा रहा है, तो आप सभी को चले जाना है किसी भी दिन, बस रविवार नहीं जाना है, इस बात का ध्यान रखना है। किसी भी अमावस्या, मासिक शिवरात्रि, पूर्णिमा, जिस दिन आपका उपवास हो, कभी भी किसी भी दिन आ सकते हैं। आपको एक जल के पात्र में कच्चा दूध मिलाना है, काले तिल ले जाने हैं अपने साथ, उसी जल में डालना है, साथ ही पूर्व या उत्तर दिशा की ओर मुख करना है। और आप सभी को पीपल देवता की जड़ में यह कच्चा दूध जिसमें काले तिल आपने मिला रखे हैं आपको समर्पित कर देने हैं। तत्पश्चात आप सभी को जो आप कच्चा कलावा लाल रंग का धागा लेकर गए हैं, सात परिक्रमा अगर आप कच्चे सूत से पीपल देवता की कर देते हैं, Shree Shivay नमस्तुभ्यम या ओम सर्व पितृदेवाय नमो नमः कहते हुए, या कोई सा भी सरल सा मंत्र देवी लक्ष्मी से जुड़ा हुआ होता है तो अद्भुत इसके प्रभाव देखे गए हैं। दाहिने हाथ से कभी भी परिक्रमा करें, सात परिक्रमा पीपल देवता की बताई गई है, तो यह भी अद्भुत फल देता है। इसके साथ साथ कलावा आप पीपल की जड़ में सामान्य रूप से भी मनोकामना कहकर बांध सकते हैं। यह देव वृक्ष है जो कि अद्भुत सुख प्रदान करता है।
साथ ही राहु केतु की बाधा से परेशान है, दुर्घटना काफ़ी होती है, पैसा बहुत अनावश्यक खर्च होता है, तो समी वृक्ष शास्त्रों में कहा गया है, समी वृक्ष अगर शिव पर श्रृंगारित किया जाए तो अद्भुत फल मिलते हैं। नियमबद्ध तरीके से शिव पर समी पत्र चढ़ाए जाते हैं तो भाग्य की रेखा प्रबल होती है, राहु केतु की बाधा दूर होती है। तो किसी भी शनिवार या किसी भी अच्छे दिन में आप जो है विशेष तौर पर शमी वृक्ष की पूजा पाठ विधि विधान से करने के बाद आप जड़ में लाल रंग का कच्चा कलावा बांध देते हैं तो इसके अद्भुत सुख शास्त्रों में कहे गए हैं। तो यह कार्य भी आपको करना है। बात आती है केले वृक्ष की। यह जो दिव्य वृक्ष है ना, इनकी महिमा अद्भुत कही गई है। केले वृक्ष में आप एकादशी के दिन कर सकते हैं, आ रही है कामिका एकादशी और पुत्रदा एकादशी आ रही है उस दिन कर सकते हैं, गुरुवार को कर सकते हैं। कुल मिलाकर केले वृक्ष की जड़ में तो कभी भी जाया जा सकता है। आप जो है केले वृक्ष की जड़ में कच्चा दूध और जल और हल्दी चढ़ाएं। उसके बाद आप सभी सात परिक्रमा यहाँ लगाकर यह कलावा बांध सकते हैं। अगर ऐसी स्थिति है तो आप अपने ही स्थान पर सात परिक्रमा लगाएं केले वृक्ष की जड़ में और कच्चा सूत जो है केले वृक्ष के तने में अर्थात जड़ में बांध दीजिए। समय और वक्त बदलते देर नहीं लगेगी, किस्मत साथ देगी, इस बात की गारंटी है। साथ ही वस्त्र रूप में नियमित रूप से भगवान जी को भी कलावा बांधना चाहिए। हनुमान जी के मंदिर में भी कलावा समर्पित करना अद्भुत सुख प्रदान करने वाला होता है। अपने हाथ में भी इस महीने कोई भी व्रत उपवास हो तो आपको कलावा जरूर से बांधना है। महिला को हमेशा जो लड़कियां होती हैं उन्हें अपने बाएं हाथ में बांधना चाहिए और जो पुरुष जन होते हैं उन्हें दाहिने हाथ में से धारण करना चाहिए। कलावा बांधने से रोग, संकट, कष्ट और नाड़ी दोष खत्म होता है, ऐसा शास्त्रों में विधान है। तो नियम बना लीजिए कि इस पावन पवित्र महीने में यह कलावा का विशेष उपाय करना है। अद्भुत इसके सुख मिलेंगे, दुख दरिद्रता का नाश होगा, कष्ट संकट पीड़ा का परिवार में निदान होगा और बरकत बनी रहेगी। यह कोई कही सुनी बातें नहीं हैं, इनका शास्त्र प्रमाण मिलता है और इनसे जीवन में चमत्कार होता है, ऐसा शास्त्रों में वर्णित है। तो कैसा लगा वीडियो बताइएगा ज़रूर, कमेंट्स में हर हर महादेव लिख दीजिएगा। हमारे पेड़ों को बचाने की यह एक सुंदर कला है जो कि शास्त्रों में कही गई है। इनका ग्रहों की दशा में भी प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप से लाभ होता है।